Welcome back to next video student. आज हमने class 10th की Exercise 7.1 का फर्स्ट सम करना है। इसमें हमने टू पॉइंट के डिस्टेंस को निकालना है। स्टेटमेंट में बोला है find the distance between the following pair of point. Punjabi ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਹੇਠਾਂ ਲਿਖੇ ਜਿਹੜੇ ਜੋੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੂਰੀ ਪਤਾ ਕਰਨੀ है। इस वीडियो को वॉच करने से पहले स्टूडेंट पहले इस एक्सरसाइज की basic video बनी है। जो स्टूडेंट आज नए आए हैं वो सबसे पहले basic video देखें। अगर आप basic video को अच्छे से देख लोगे तो ही आपको ये एक्सरसाइज अच्छे से समझ लगेगी। basic video का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाकर देख सकते हो, नहीं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर अच्छे से देख सकते हो। तो बढ़ते हैं स्टूडेंट पहले सम के ऊपर। हमने डिस्टेंस निकालना है टू पॉइंट के बीच का। जो पॉइंट हमें गिवन है वो हमें दे रखे हैं टू और थ्री, और नेक्स्ट जो पॉइंट है वो फोर और वन है। ये मेरे पास मैंने दो पॉइंट्स जो हमें हमारे पास गिवन है, दो पॉइंट हमारे पास जो गिवन है वो मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं। इसको मैं नेम दे देता हूँ ए का, ओके, और इसको मैं नाम दे देता हूँ बी का। तो अब मैंने डिस्टेंस किसके बीचों बीच निकालना है, ए से लेके बी तक के जो पॉइंट है, ए से लेके बी तक के जो पॉइंट है, मैंने इनके बीच का डिस्टेंस निकालना है। तो डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला क्या था? अब मैंने डिस्टेंस निकालना है किसके बीच में, ए और बी के बीच के। फॉर्मूला क्या था? फॉर्मूला था x two minus x one square plus y two minus y one square, और ऊपर क्या था, अंडर रूट। ये फॉर्मूला था। अब इसके अकॉर्डिंग ये जो है, ये जो टू है हमारा टू, ये हमारा क्या है, एक्स वन है, और ये जो थ्री है ये क्या है हमारा, वाई वन है। यहाँ पर ये जो फोर है ये हमारे पास एक्स टू है, और ये जो वन है ये हमारे पास क्या है, वाई टू है। फॉर्मूले में x two, x one, y two, y one की वैल्यू को फिल करें तो करते हैं। ये आएगा हमारे पास A B is equal to under root x two, x two क्या है, four, four minus x one, x one क्या है, two, two square plus y two, y two क्या है हमारा, वन, तो लिख देते हैं one minus y one, y one क्या है हमारा, थ्री, ठीक है, तो कर देते हैं थ्री और उसके बाद स्क्वायर है, सॉल्व कर देते हैं। ये आएगा A B is equal to under root four से टू आउट की टू बचे, मतलब टू स्क्वायर प्लस वन से थ्री आउट मतलब माइनस का टू ऊपर स्क्वायर। सॉल्व करते हैं। So A B is equal to under root क्या बना ये टू स्क्वायर मतलब फोर प्लस माइनस टू की स्क्वायर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, बन जाएगा फोर, ठीक है। तो ये कितना बना हमारे पास, A B is equal to under root eight. तो ये हमारा इसका डिस्टेंस आया इन दोनों पॉइंट के बीच का, मतलब ए से लेकर बी तक का जो डिस्टेंस है वो हमारे पास क्या है, अंडर रूट एट यूनिट का है, ठीक है, अंडर रूट एट यूनिट का है। जो आपकी बुक में आंसर है वो इसे आगर आगे सॉल्व करके दिया है, वो क्या दिया, दिया हुआ है मैं वो भी आपको करके बता देता हूँ। वो आपको दिया है, वो आपको इसका अंडर रूट निकाल कर दिया है। कैसे, वो जो अंडर रूट निकाला है उन्होंने एट का अंडर रूट निकाला है। जैसे A B is equal to हमारे पास अंडर रूट एट आया था, तो एट का अंडर रूट निकालते हैं, तो फैक्टर करते हैं एट के एट के टू पे गया, फोर पर टू और ये टू और टू और वन, तो क्या बना इसके फैक्टर क्या बने, टू मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई टू। तो हमने एक टू कॉम मतलब अब पेयर बनाने हैं, तो ये बन गया हमारे पास टू, ठीक है, ये बाहर हो गया और अब इसका कोई पेयर नहीं बचा, मतलब ये अंदर ही रह गया, ठीक है। तो आपकी जो बुक में आंसर है वो दिया हुआ है A B is equal to two under root two. वैसे आप अगर ये कर देते हो तो भी आपका आंसर यहाँ तक सही जाएगा। अगर आपको नेक्स्ट आगे तक करना है तो आप अंडर रूट एट को सॉल्व करेंगे। तो सॉल्व कैसे करना है, ऐसे आपको फैक्टर बना लेने हैं, फैक्टर बनाने के बाद आपको नीचे जो है सॉल्व करना है। तो आपका जो बुक में आंसर है वो आपको ये दे रखा है। ओके स्टूडेंट, तो चलिए अब हम ये हमारा फर्स्ट का फर्स्ट सम जो कंप्लीट हुआ है, अब हम बढ़ते हैं इसके सेकंड सम के ऊपर। तो करते हैं अब जो सेकंड सम है उसमें हमारे पास एज, इसे हम अब ए लेट करते हैं। अब हमारे पास ए क्या है ये, अब हम इसे ए लेट करते हैं। ए कितना है माइनस फाइव सेवन, और ये इसे हम बी लेट कर लेते हैं। इसके अकॉर्डिंग फॉर्मूला तो यही चलेगा, ठीक है, बट अब हमने फॉर्मूला यही चलेगा, हाँ यही है, तो सेम फार्मूला आप यहाँ पर भी लिख लेना, ठीक है, सेम फार्मूला जो है वो आप यहाँ पर भी लिख लेना। तो इसके अकॉर्डिंग ये क्या है एक्स वन है और ये क्या है वाई वन है, ये क्या है एक्स टू है और ये क्या है हमारा वाई टू है। फॉर्मूला आपके पास अवेलेबल है, सभी वैल्यू को फिल करें। तो वैल्यू को फिल करते हैं तो ये आएगा A B is equal to under root X two X two क्या है हमारा? माइनस का वन, माइनस का वन, उसके बाद माइनस फॉर्मूले वाला। एक्स वन एक्स वन क्या है हमारे पास? माइनस का फाइव, तो मतलब ये प्लस हो जाएगा, प्लस फाइव स्क्वेयर, उसके बाद plus y two y two क्या है हमारा? थ्री, तो लिख देते हैं three minus y one y one कितना है? सेवन, तो लिख देते हैं सेवन, ऊपर इनका स्क्वेयर चल रहा है। तो सॉल्व करते हैं तो ये आएगा हमारे पास A B is equal to, solve किया, प्लस माइनस माइनस होगा, फाइव से वन को आउट किया तो बनेगा फोर, फोर ये प्लस फाइव प्लस का है तो यहाँ पर हम लिखेंगे four square, okay, plus three से सेवन निकाले, छोटे से बड़ा निकालना है तो आएगा माइनस का फोर का स्क्वेयर। तो सॉल्व करते हैं, ये आएगा A B is equal to four square कितना हुआ? Sixteen plus minus four square, मतलब माइनस माइनस तो वहीं पर प्लस हो जाना, तो ये बन गया सिक्सटीन। तो अब सॉल्व कर लेते हैं, तो ये हमारे पास आएगा, ये आएगा A B is equal to under root thirty two. अब अंडर रूट थर्टी टू भी आपने वैसे ही निकाल लेना है जैसे मैंने इधर निकाला है। अगर आप यहीं पर यहीं पर समको कर देते हो तो आपका आंसर फिर भी सही जाएगा। अगर आपको इसके भी फैक्टर बनाने हैं, मतलब इसका भी आपको अंडर रूट निकालना है तो आप इसके भी अंडर रूट निकाल सकते हैं। तो इसके अंडर रूट कैसे निकालने हैं हम देख लेते हैं। तो हम देख रहे हैं, तो ये हमारे पास बनेगा थर्टी टू, टू के टेबल पर सिक्सटीन पर, टू के टेबल पर एट पर, टू के टेबल पर फोर पर, टू के टेबल पर टू पर और टू के टेबल पर वन पर। फैक्टर क्या बने? Two multiply two multiply two multiply two multiply two, five time. तो एक टू इसी से निकाल लिया, मल्टीप्लाई एक टू इससे निकाल लिया, तो कितना बन गया फोर। और ये टू मतलब किसी के साथ पेयर नहीं बना इसका, तो ये इसको अंदर ही लिखेंगे। तो मतलब ए और बी का जो 32 अंडर रूट आया था उसकी वैल्यू क्या आ रही है, फोर अंडर रूट टू आ रही है। ये आंसर आपकी बुक में दे रखा है, आप यहीं तक भी कर सकते हो जैसे मैंने इस सम में आपको बताया था, ठीक है। तो अब हम थर्ड सम की बात कर लेते हैं, जो हमें थर्ड सम दे रखा है। फॉर्मूला तो स्टूडेंट यही चलेगा, ठीक है, इसका भी फॉर्मूला यही चलेगा। आप फॉर्मूला यहीं पर, चलो एक बार लिख देता हूँ ता, ताकि हमें याद भी रहे, ठीक है। स्टूडेंट फॉर्मूला क्या था तो लिखते हैं अब। फॉर्मूला जो था, अब ए हमारे पास ये है और बी ये है। इसे स्टूडेंट पहले आपको नेम भी देना है, इसके अकॉर्डिंग ये क्या है एक्स वन और ये क्या है हमारे पास वाई वन।
और ये क्या है एक्स टू है और ये क्या है आप वाई टू है। आपको एक कॉपी पर स्टूडेंट जब आप करोगे एग्जाम में तो लिख लेना, एक्स वन आपके पास क्या है ऐसे, एक्स वन क्या है आपके पास ए है, एक्स टू क्या है आपके पास माइनस का ए है, कॉपी पे लिख लेना। बी सॉरी एक मिनट, हाँ वाई वन आपके पास क्या है बी है और वाई टू आपके पास क्या है माइनस का बी है। एज ए स्टूडेंट पहले आप एग्जाम में लिख लेना तो आपको क्या है इजीली क्लियर होगा फिर जब आप करोगे, ठीक है। तो इसको अब सॉल्व कर लेते हैं। अब फॉर्मूला था, अब स्टूडेंट लिख लेते हैं, चलो एक बार हम फॉर्मूले को लिख लेते हैं। तो फॉर्मूला क्या है सबसे पहले अब वो ही लिख लेते हैं हम फॉर्मूला। अब हम लगा रहे हैं ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में लगा रहे हैं, तो लिखेंगे A B is equal to X two minus X one square plus plus Y two minus Y one square, ऊपर क्या चल रहा है इनके अंडर रूट चल रहा है, ठीक है। तो अब, अब क्या है A B is equal to value को फिल करें, एक्स टू, एक्स टू क्या है हमारे पास माइनस का ए है, एक्स टू की वैल्यू कितनी है हमारे पास माइनस का ए, तो लिखेंगे, उसके बाद माइनस डालेंगे एक्स वन, एक्स वन की वैल्यू कितनी है हमारे पास ए है, तो लिख देते हैं ए, उसके बाद स्क्वायर है plus Y two, Y two की वैल्यू कितनी है हमारे पास माइनस का बी, माइनस का B minus Y one, Y one की वैल्यू कितनी है हमारे पास बी, तो लिख देते हैं, तो बनेगा बी, बी ऊपर स्क्वायर चल रहा है और ये अंडर रूट सभी के ऊपर है। अब सॉल्व करते हैं, सो ये आएगा A B is equal to minus minus plus हो जाएगा, तो क्या बनेगा माइनस का टू ए स्क्वायर प्लस, ये भी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, क्या बनेगा माइनस का टू बी स्क्वायर चल रहा है। So A B is equal to, अब खोल देते हैं इसको, टू स्क्वायर कितना हो गया फोर, मतलब माइनस माइनस तो प्लस हो जाना है, ये बना four A square plus two की स्क्वायर कितना बन गया फोर, और ये बी की स्क्वायर मतलब बी स्क्वायर हो गया। तो अब देखते हैं, अब आगे देखते हैं हम, तो ये हमारे पास बना A B is equal to, अब इनमें से हम फोर को कॉमन निकाल देते हैं, फोर कॉमन निकाल दिया, अंदर क्या बचा A square plus B square, ये बचा। अब फोर का अंडर रूट तो हमें मालूम है, अब इसका मतलब क्या है कि इसका अंडर रूट अलग है और इसका अंडर रूट अलग है, है ना, यही है ना। तो फोर का अंडर रूट तो हमें मालूम है कितना होता है, टू होता है, मालूम है ना सभी को, फोर का अंडर रूट कितना होता है टू होता है, तो ये तो हम बाहर लिख देते हैं। अब हमें अंडर रूट नहीं पता किसका, ये वाले का, तो इसे तो हम अंडर रूट के बीचों बीच लिखेंगे A square plus बी स्क्वायर। तो स्टूडेंट आपका एक्सरसाइज 7.1 का फर्स्ट सम ऐसे आपका कंप्लीट हुआ है। सम समझ में लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करें। Thank you so much.